Hello everyone, welcome to Magnet Brains. Myself Prateek Karn स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel magnet brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल बाकायदा फ्री ऑफ कॉस्ट। केजी से लेकर के क्लास 12 तक का पूरा एजुकेशन सब आपको मिल जाएगा डिटेल्ड वीडियो फॉर्मेट में। और अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप जानते हैं क्या करना है आपको। Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल भी है, जा करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा, याद से नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो हिंदी मीडियम के चैनल पर, चाहे वो कोई रिकॉर्डिंग हो या फिर चाहे वो कोई लाइव क्लास हो, उसके नोटिफिकेशन, उसकी जानकारियां सबसे पहले आप तक पहुंच जाएंगी। आप किसी भी कंडीशन में कुछ भी मिस आउट नहीं करेंगे। बस एक बात का आप खास ख्याल रखें कि हिंदी मीडियम के चैनल पे क्लास 6 से क्लास 12 तक का पूरा कंटेंट अवेलेबल है। कौन-कौन से स्टेट बोर्ड अवेलेबल है sir? MP board, Bihar board, UP board, Rajasthan board और दिल्ली बोर्ड। और अगर आपको E-Notes या E-बुक्स चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, जा करके चेकआउट कर लेना, वहां से आप E-Notes और E-बुक्स को भी अवेल कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब जरा आपको कहानी पे लेकर के आते हैं। Class 11 physics chapter 5 work energy and power. इसका टॉपिक है dimensions and units of work. क्या टॉपिक है इसका? Dimensions and units of work. ठीक है, प्रीवियस लेक्चर में हम लोग तरीके से work को देख चुके थे। ठीक है, work का फॉर्मूला आ चुका था एफ एस कॉस थीटा। अब जो मैटर है वो दरअसल ये है कि डायमेंशंस क्या होगा, बेसिक डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगा और यूनिट्स क्या होते हैं work के। ठीक है, सिर्फ जूल्स और अर्ग्स नहीं होते, यूनिट्स के भी क्लासिफिकेशंस होते हैं। कभी-कभी किसी किसी क्वेश्चन में क्या होता है ना कि work दिया रहेगा लेकिन जूल में नहीं दिया रहेगा, किसी और टर्म्स में दिया रहेगा, तो फिर आप उस सवाल में कुछ नहीं कर पाएंगे अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा होगा तो। ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्लियर हो गया। पेचीदा सवालों में work की यूनिट जूल नहीं होती है, कुछ और होती है, तो हमें कन्वर्ट कैसा करना पड़ेगा वो सब सिखा दूंगा आपको इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर। ठीक है, आ जाए इसके बेसिक आइडिया के ऊपर। ठीक है, तो work का जो बेसिक फॉर्मूला होता है वो क्या होता है? फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। अब उसी के बेसिस पे हम इसका डायमेंशनल फॉर्मूला कैसे डेवलप कर सकते हैं, तो जरा गौर फरमाइएगा। ठीक है, अच्छे से जरा गौर फरमाइएगा। पहले आपको ये पता होना चाहिए कि भैया फंडामेंटल क्वांटिटीज कौन-कौन सी होती हैं। क्या आप जानते हैं अच्छे से कि what are the fundamental quantities? जल्दी बताओ। अरे तुम्हें यादें ताजा नहीं हो रही हैं क्या? तुम्हें यादें ताजा नहीं हो रही हैं क्या डायमेंशंस की, फंडामेंटल क्वांटिटीज वाली? भाई अभी तक तो तुमने लिखना भी शुरू कर दिया होगा कमेंट सेक्शन के अंदर, सर ये होती हैं 7 बेसिक फंडामेंटल क्वांटिटीज। लिख दिया, पक्का लिख दिया कमेंट सेक्शन में। चलो अब जरा देखें, क्या तुमने सबसे पहले मास लिखा है? यस सर, मास लिखा है, टिक टिक 1। ठीक है, उसके बाद क्या तुमने लेंथ लिखा है? यस सर, लेंथ भी लिखा है, डब्बे में एल, टिक टिक 2, मास लेंथ, उसके बाद टाइम लिखा है, यस सर टाइम लिखा है, डब्बे में टी, टिक टिक 3, मास लेंथ टाइम, उसके बाद क्या है भाई? शुरू हो जाओ तुरंत से पहले फुर्ती में शुरू हो जाओ सर। टेम्परेचर, टेम्परेचर के लिए डब्बे में केल्विन, ठीक है, मास लेंथ टाइम टेम्परेचर, उसके बाद करंट आता है, तो करंट के लिए डब्बे में ए होता है। उसके बाद फिर आता है केमिस्ट्री का टर्म अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, ठीक है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, तो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस जो होता है सर वो तो मोल में होता है, और आखिरी क्या होता है सर? आखिरी होता है ल्यूमिनियस इंटेंसिटी। आखिरी होता है सर ल्यूमिनियस इंटेंसिटी, और ल्यूमिनस इंटेंसिटी होती है कैंडेला में, सीडी में। बोलो कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं? अरे अरे अरे, अरे कैंडेला सीडी, बोलो कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? सब पूरा फंडा क्लियर है। इसे अपन कहते हैं फंडामेंटल क्वांटिटीज। इसको अपन क्या बोलते हैं बेटा? इसको अपन कहते हैं फंडामेंटल क्वांटिटीज। सात क्वांटिटीज होती हैं, mass, length, time, temperature, current, amount of substance और ल्यूमिनस इंटेंसिटी। अब हमारे पास अभी टारगेट क्या था कि हमें डायमेंशनल फॉर्मूला निकालना है, किसका सर? Work का निकालना है। तो यार work का जो बेसिक फॉर्मूला होता है आप सब जानते हैं कि सर work का बेसिक फॉर्मूला होता है, चलो एफ इंटू एस इंटू चलो कॉस थीटा, ठीक है। अब एक बात जरा सुनते हुए चलना, जो कॉस थीटा है ना यार, ये कॉस थीटा की वैल्यू क्या होती है? Zero, one by two, one by root two, root three by two, ऐसी होती है इसकी वैल्यूज, ठीक है। This is just a pure value, this is just a pure value. तो this cos theta is dimensionless constant, ठीक है। ये जो कॉस थीटा है ना, दिस इज डायमेंशनलेस, ये जो कॉस थीटा है ना, दिस इज डायमेंशनलेस कांस्टेंट। अब जरा एफ और एस पे फोकस करना, ठीक है भाई। एफ का मतलब क्या होता है? एफ का मतलब होता है फोर्स, ठीक है। तो फोर्स क्या हो जाएगा? मास इनटू एक्सेलरेशन। क्या होता है फोर्स? सर फोर्स का फॉर्मूला होता है मास इंटू एक्सेलरेशन। तो मास के लिए मैंने m लिख दिया, और आप जानते हैं ना कि एक्सेलरेशन की जो यूनिट होती है वो होती है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, बोलो हाँ कि ना। तो सर अगर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है तो एल अपॉन टी का स्क्वायर, बोलो हाँ कि ना। तो इसका मतलब एल टी की पावर क्या हो जाएगा? माइनस टू। इसका मतलब एक्सेलरेशन की जो यूनिट है वो हो जाती है एल टी माइनस टू। तो भैया फोर्स के लिए मास इंटू एक्सेलरेशन, मास के लिए M and acceleration is L T minus two, तो अपन ने लिख दिया इसको एल टी माइनस टू, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट। भाई displacement is basically a length यार, displacement is basically a length only. तो देयरफॉर यहाँ पे जो work है ये अपने पास कितना हो जाएगा, एम को रखो अकेला, उसके बाद एल इंटू एल करेंगे तो एल का स्क्वायर हो जाएगा और टी की पावर में क्या आ रहा है? माइनस टू। तो M L two T minus two, M L two T minus two, this is the work done, it is as simple as that, ठीक है। डायमेंशनल फॉर्मूला आ चुका है work डन का। बस एक ये इंपॉर्टेंट चीज थी जो कि मैंने आपको बता दी। आया समझ में पूरा फंडा? Three two one ready go, super clear and super done. Yes sir, पूरा फंडा क्लियर है, ठीक है। वही चीज आपके सामने यहां मैंने प्रस्तुत कर दी थी कि work का basic formula force into displacement, M L T minus two into L करेंगे M L two T minus two, ठीक है। This is the dimensional formula for work. ये वाली बात पूरी क्लियर हो गई है। अब आते हैं यूनिट्स ऑफ work पे, ठीक है। Work की जो यूनिट होती है वो सिर्फ ऐसा नहीं कि जूल्स है और अर्ग्स है, ठीक है। वो बेसिकली दो तरह की होती है, एक होती है एब्सोल्यूट यूनिट <coughs> सॉरी, और दूसरी होती है ग्रेविटेशनल यूनिट, ठीक है। <coughs> अब अपन कहानी पूरी शुरू करते हैं, आ जाओ इस पे, <coughs> सॉरी आ जाए, कहानी शुरू करते हैं। अब यूनिट ऑफ work को दो तरह से क्लासिफाई करते हैं, एक होता है एब्सोल्यूट, एक होता है ग्रेविटेशनल, ठीक है। तो जरा गौर करेंगे, यूनिट ऑफ work, और यहाँ पे ना पूरा एक चार्ट बनने वाला है, तो ध्यान देना इस पे अच्छे से, ठीक है। यहाँ पे पूरा चार्ट बनने वाला है, तो ध्यान देना अच्छे से। वर्क की यूनिट दो तरह की होती है, पहली तो होती है एब्सोल्यूट और दूसरी होती है ग्रेविटेशनल, ठीक है। पहली जो होती है यूनिट उसको अपन कहते हैं एब्सोल्यूट यूनिट, ठीक है। पहली जो होती है इसको अपन कहते हैं एब्सोल्यूट यूनिट ऑफ वर्क, और दूसरी जो होती है इसे कहा जाता है ग्रेविटेशनल यूनिट। दूसरी जो होती है इसे कहा जाता है ग्रेविटेशनल यूनिट, ठीक है। तो एक होने वाली है एब्सोल्यूट यूनिट और दूसरी क्या होने वाली है सर, ग्रेविटेशनल यूनिट, ठीक है। चले इतना पूरा फंडा क्लियर, दो मिनट जरा ध्यान देते हुए चलना भैया। एब्सोल्यूट यूनिट पहली वाली हो गई और दूसरी क्या होती है, ग्रेविटेशनल। यस सर, ठीक है। पूरे आप बॉक्सेस में बनाऊंगा ताकि क्या है अभी ना ये जो पूरा लेक्चर है ना बेटा, उस लेक्चर में इसमें इसको, इसको मैं बार बार रेफर करूंगा, ठीक है। दैट्स वाई ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसको मैं बार बार रेफर करूंगा। ज़रा साइड कर दूं इसको मैं इस तरफ, इसको उपचे में, इसको कर दिया इसको उपचे में, और ज़रा इसको अपन ले लेते हैं हल्का साइड, काफ़ी कोने पे आ गया था ये। यस सर, क्लियर, ठीक है। Now just go with the flow. तो यूनिट ऑफ वर्क दो तरह की होने वाली है sir, absolute unit and gravitational unit. अब देखो क्या होता है ना, एब्सोल्यूट यूनिट में भी दो तरह के फर्दर क्लासिफिकेशंस होते हैं, एक होता है एसआई यूनिट और दूसरा होता है सीजीएस यूनिट, ठीक है। तो एब्सोल्यूट यूनिट के अंदर भी फर्दर यहाँ पे दो तरह के फर्दर क्लासिफिकेशंस होने वाले हैं, ठीक है। Just go with the flow. इसमें दो तरह के फर्दर क्लासिफिकेशंस होने वाले हैं। पहला होगा एब्सोल्यूट यूनिट का एसआई यूनिट, ठीक है, और उसके बाद एक आएगा एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट यूनिट का सीजीएस यूनिट, ठीक है। समझ पा रहे हो मेरी बात? एक आएगा अपने पास के एब्सोल्यूट यूनिट का एसआई यूनिट और एक आएगा एब्सोल्यूट यूनिट का CGS unit, and same goes for here as well. एक ग्रेविटेशनल का आएगा एसआई यूनिट और एक ग्रेविटेशनल का आएगा सीजीएस यूनिट। यस सर, ठीक है। ये पूरा फंडा क्लियर भाई। इसको डब्बे में डालो, इसको भी डब्बे में डालो और एसआई को भी डब्बे में डालो, यहां पर भी इसको डब्बे में डालो। अब जरा इसका अपन देते हैं क्लासिफिकेशन, ठीक है। यस सर, सुनना मेरी बात को अच्छे से। ये बन गया तुम्हारा, यस सर, ये वाला बन गया अपना, ठीक है। अब देख क्या होता है भाई, पहली बात सुनते हुए चलना, एब्सोल्यूट क्लासिफिकेशन, ग्रेविटेशनल क्लासिफिकेशन। अब जरा क्लासिफिकेशन पे फोकस करते हैं। तो भाई यहाँ पे लिखा हुआ है कि हाँ सर, जब यूनिट्स की बात की जाएगी तो यूनिट्स को दो तरह से क्लासिफाई करना पड़ेगा। पहला होगा एब्सोल्यूट यूनिट और दूसरा होगा ग्रेविटेशनल यूनिट्स, ठीक है। एक काम करो, पहले इतने का स्क्रीनशॉट लो, उसके बाद फिर मैं आपको चार्ट का स्क्रीनशॉट दिलवाता हूँ। हो गया, three two one ready go, super clear super done, yes sir, done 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 हो चुका है।
आगे बढ़ेंगे सर, अब आते हैं यहाँ पे absolute unit is further classified into two types, that is SI and CGS unit, ठीक है। एब्सोल्यूट यूनिट को फर्दर क्लासिफाई कर दिया गया है दो त-, दो तरह से, that is SI unit and second one is the CGS। SI का मतलब क्या होता है? सिस्टम इंटरनेशनल, और सीजीएस का मतलब क्या होता है? सेंटीमीटर ग्राम सेकेंड, ठीक है। सेंटीमीटर ग्राम सेकेंड मतलब ऐसा हो गया एक ऐसा सिस्टम जहां पे लेंथ को सेंटीमीटर्स में मेजर किया जाता है, मास को ग्राम्स में मेजर किया जाता है, टाइम को सेकंड में मेजर किया जाता है, इसे कहा जाता है सीजीएस सिस्टम, ठीक है। चलें basic fundamental quantities, mass, length, time, temperature, current, amount of substance, आखिरी वाला क्या है? ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ठीक है। अब देख क्या लिखा हुआ है, SI unit in absolute system of unit is joule, ठीक है। मतलब work की जो एसआई यूनिट, work की जो एब्सोल्यूट यूनिट में एसआई यूनिट है दैट इज जूल। क्या बोला बेटा अपन ने? बहुत ही उम्दा चीज बोल दी है बेटा, बहुत ही शानदार चीज बोल दी गई है बेटा कि work की एब्सोल्यूट यूनिट में जो एसआई यूनिट है that is joule, that is joule, ठीक है। और यहां पे क्या है, सीजीएस यूनिट जो है एब्सोल्यूट में, मतलब work की एब्सोल्यूट सिस्टम के अंदर जो सीजीएस यूनिट है दैट इज अर्ग्स, ठीक है, दैट इज अर्ग्स। तो यहां पे हो जाएगा ERGS, जहां पे अपन जूल जानते हैं, अपन अर्ग्स जानते हैं, तो जूल और erg, joule SI system of unit था, अर्ग्स जो था वो सीजीएस सिस्टम ऑफ यूनिट था, लेकिन वो भी क्या एसआई और सीजीएस किसका, एब्सोल्यूट यूनिट का। अभी तो ग्रेविटेशनल का यूनिवर्स पूरा बचा हुआ है, ये तो बस एक अलग कहानी थी जिस हम सिर्फ इतना ही पार्ट जानते थे अब तक, ठीक है। आया समझ के नहीं आ गया? एक joule equal to ten to the power seven ergs होता है, इसको मैंने बाकायदा प्रूफ भी करवा के रखा है जब मैं डायमेंशन आपको पढ़ा रहा था तब, ठीक है। चलें, ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया। एक दफा जरा इसका स्क्रीनशॉट लो बेटा, एक दफा जरा इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर आपको मैं कहानी में आगे लेके चलता हूं, हर एक चीज क्लियर करूंगा, ठीक है। चलें ओके, इतना पूरा फंडा समझ में आ गया बेटा। तो अभी तुम्हारे दिमाग में ये जो क्लासिफिकेशन है ये क्लियर चल रहे हैं ना, बिकॉज इसी का अपन को यूज करना पड़ेगा। अब आते हैं एब्सोल्यूट यूनिट के अंदर, क्या था, जूल था ना पहला वाला, ऐसा ही वाला। तो जूल को अपन डिफाइन कैसे करेंगे भाई, इसके लिए, इसको समझने के लिए आपके दिमाग में work का फॉर्मूला लगातार चलते रहना चाहिए। तो work का फॉर्मूला होता है एफ एस कॉस थीटा, ठीक है। work का फॉर्मूला क्या होता है sir, F S cos theta. तो यहाँ पे क्या कहा गया है, जूल को it is the absolute unit of work on SI system, joule is the absolute unit of work on the SI system, ठीक है। अब जूल को डिफाइन कैसे करते हैं, तो work done is said to be 1 joule. Work को मैं 1 जूल तब कहूंगा, work done is said to be 1 joule, क्या लिखा है उसके बाद में, when a force of 1 newton, जब फोर्स काम करेगा 1 न्यूटन का, When a force of 1 newton actually moves a body through a distance of 1 meter, जब एक न्यूटन का फोर्स किसी बॉडी पे काम करे और उस बॉडी में एक मीटर का डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस करवा दे through a distance of 1 metre in the direction of the applied force. इसका मतलब क्या है बेटा कि जैसे मान ले कि, uh, हियर कम्स द बॉडी, ठीक है, या इसको एक काम करो मैं यहां बनाता हूं, यहां ध्यान देना, यहाँ पे एक बॉडी अपने पास, ठीक है, और मैंने इस बॉडी पे इस तरह फोर्स अप्लाई कर दिया, तो कुछ समय के बाद मुझे जो बॉडी है ना वो मुझे सच में यहीं पे दिखाई दे रही है। कुछ समय के बाद जो बॉडी है मुझे वो सच में यहीं पे दिखाई दे रही है, मतलब फोर्स भी राइट में है, डिस्प्लेसमेंट भी राइट में है, तो यहाँ पे फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में कितना एंगल बन जाएगा सर, जीरो बन जाएगा। तो जब कॉस जीरो में लिखूंगा तो मुझे पता है कि कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो एक जूल जो है वो दरअसल एक न्यूटन मीटर के बराबर आ जाएगा। एक जूल किसके बराबर आ जाएगा बेटा, एक न्यूटन मीटर के बराबर। वही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है कि one joule is equal to one newton metre, it is as simple as that, ठीक है भाई। सब चीज बताऊंगा मैं, पहले यहाँ पे मैंने जूल्स की बात कर ली आपसे, पूरा डिफाइन करवा दिया, फिर अर्ग्स करवाऊंगा डिफाइन, ठीक है। जल्दी इसका स्क्रीनशॉट लो, मुझे बताते हुए चलो कि तुम्हें समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है, पक्का बताते हुए चलो बेटा, समझ में आ रहा है? यस सर आ रहा होगा। चलें आगे बढ़ते हैं। दिस वाज अबाउट जूल्स, ठीक है। अब दूसरा कौन सा मसला होगा, अर्ग्स का होगा। तो ergs is the absolute unit of work in the CGS system, ठीक है। यहां पे लिखा हुआ है एब्सोल्यूट यूनिट में सीजीएस के अंदर क्या आता है, अर्ग्स आता है। मतलब work का या एनर्जी का जो एब्सोल्यूट यूनिट में सीजीएस पार्ट है, work का या एनर्जी का जो एब्सोल्यूट यूनिट में सीजीएस पार्ट है, that itself is ergs, it's as simple as that, ठीक है। समझ गए सर, पूरी कहानी समझ गए। तो यहाँ पे अब ये पूरा सीजीएस था भाई, मैंने कहा था इन चीजों को समझने के लिए आपके दिमाग में ये वाला फॉर्मूला लगातार चलते रहना चाहिए, work is equal to F S cos theta, ठीक है। तो भैया अब ये जो work है इसको आप वन अर्ग्स कब बोलोगे, तो work is said to be one erg. Work को मैं एक अर्ग तब बोलूंगा, work is said to be one erg when a force of one dyne. जब कितने का फोर्स है बेटा, जब देखो बेटा वही वाली बात है, अगर सीजीएस था तो सबको सीजीएस लेना, सबको सीजीएस लेके चलना पड़ेगा। Work भी सीजीएस, फोर्स भी सीजीएस, डिस्प्लेसमेंट भी सीजीएस, ठीक है, टाइम भी सीजीएस, सबको सीजीएस। तो फोर्स कितना है, अब न्यूटन थोड़ी ले सकते हो भाई, न्यूटन आप लेते हैं जब एसआई सिस्टम की बात हो, यहां पर बात हो रही है सीजीएस सिस्टम की, तो आप सीजीएस सिस्टम में फोर्स की यूनिट क्या होती है सर, डाइन होती है, ठीक है। तो one work is said to be of one erg when a force of one dyne, when a force of one dyne actually moves a body through a distance of 1 centimeter, because CGS में, सीजीएस में जो डिस्प्लेसमेंट है वो सेंटीमीटर्स में होना चाहिए।
It's as simple as that. CGS system में जो डिस्प्लेसमेंट है वो सेंटीमीटर्स में होना चाहिए, ठीक है। तो हो गया सेंटीमीटर्स में in the direction of the applied force, मतलब एग्जैक्टली। फिर इसके बाद यहाँ पे कितना एंगल बन जाएगा, कॉस जीरो का एंगल बन जाएगा। कॉस जीरो क्यों बन रहा है, वही सेम कहानी है बेटा। ये वाली बॉडी थी, यहाँ पे फोर्स अप्लाई कर दिया और फोर्स के डायरेक्शन में ही बॉडी में डिस्प्लेसमेंट हो गया है, फोर्स के डायरेक्शन में ही बॉडी में डिस्प्लेसमेंट हो गया है, तो displacement is in this particular direction, तो here by angle become zero, cos zero कितना होता है, वन होता है, बस बात ही खत्म हो गई। तो एक अर्ग किसका, किसके बराबर हो गया, एक डाइन सेंटीमीटर के बराबर, एक डाइन सेंटीमीटर के बराबर। It is as simple as that. तो वन अर्ग इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, वन डाइन सेंटीमीटर। यहाँ पे कहीं लिखा था क्या, one erg is equals to, ये है one erg is equals to one dyne centimetre. It's as simple as that. और रिलेशन क्या होता है इसका, एक joule is equal to ten to the power seven ergs. Because देखो यार, एक न्यूटन जो होता है ना वो ten to the power five dyne के बराबर हो जाएगा, एक मीटर सौ सेंटीमीटर के बराबर हो जाएगा। जब ये ऐसा हो जाएगा तो ten to the power seven dyne centimetre आ जाएगा ना, और डाइन सेंटीमीटर जो होता है वो तो अर्ग्स के बराबर होता है, डाइन सेंटीमीटर जो होता है वो किसके बराबर होता है, अर्ग्स के बराबर। Therefore one joule is equals to ten to the power seven ergs. It's as simple as that. अगर तुम्हें इसका पूरा प्रॉपर एक बार मैं करके दिखा दूं, अगर तुम ये चाहते हो तो भैया मैं कर देता हूँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अपन रिलेशन निकालने वाले हैं बिटवीन जूल्स एंड अर्ग्स, ध्यान दीजिएगा प्लीज अच्छे से। Relation between joule and ergs, पूरा फोकस आपका यहीं पे चाहिए। Relation between joule and ergs. Now just go with the flow. तो भाई यार एक जूल की अगर बात की जाए, एक जूल की अगर बात की जाए तो ये बेसिकली work होता है, और work का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। अगर एक जूल की बात की जाए तो एक जूल मतलब work होता है, और work का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। Now just go with the flow यार। भाई एक न्यूटन का मतलब क्या होता है, दस की पावर पांच डाइन, ठीक है। और एक मीटर का मतलब क्या होता है सर, एक मीटर का मतलब होता है सौ सेंटीमीटर, ठीक है। एक मीटर का मतलब क्या होता है सर, सौ सेंटीमीटर। तो इसका मतलब एक जूल जो है तुम्हारे पास में ten to the power seven dyne centimetre आ जाएगा। एक जूल तुम्हारे पास कितना आ जाएगा, ten to the power seven dyne centimetre. Now just go with the flow. तो एक जूल को अपन बिल्कुल टच नहीं करेंगे, ten to the power seven. भाई डाइन सेंटीमीटर क्या होता है, फोर्स अगर डाइन में लिया हुआ है, डिस्टेंस अगर सेंटीमीटर्स में, डिस्प्लेसमेंट अगर सेंटीमीटर्स में लेके रखा हुआ है, मतलब सबको सीजीएस में लेके चल रहे हैं। अगर सीजीएस में लेके चलेंगे तो work की भी क्या आ जाएगी, CGS unit, which is basically ergs. It's as simple as that. तो आप इसको डब्बे में डाल लेना। वन जूल इक्वल टू कितना आ चुका है, ten to the power seven ergs आ चुका है। It's as simple as that. जल्दी इसका स्क्रीनशॉट ले लो बेटा, फिर आपको मेन स्लाइड पर भी लेकर के आता हूं, ठीक है। जल्दी इसका स्क्रीनशॉट ले लो। Three two one ready go, super clear super done.
चलिए ठीक है फिर बढ़िया, तो इसका आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले ही लिया होगा। अब जरा आपको लेकर के आते हैं इसके दूसरे वाले फंडे के ऊपर। तो ठीक है, absolute is all done for you. उसके बाद क्या आएगा अपने पास में, ग्रेविटेशनल यूनिट। और अब हम देखने वाले हैं कि ग्रेविटेशनल यूनिट का एसआई पार्ट जो है ना वो क्या होने वाला है। चेक करें, gravitational unit it is the most practical unit of work. इसका जो एसआई सिस्टम, इसका जो एसआई यूनिट होता है, मतलब वर्क का ग्रेविटेशनल यूनिट के अंदर जो एसआई यूनिट होता है दैट इज किलोग्राम मीटर। क्या है बेटा, दिस इज किलोग्राम मीटर। अब यार वन किलोग्राम मीटर को मैं कैसे कैसे वर्क बोलूंगा? देखो बेटा, मैंने कहा था कि बेसिक फॉर्मूला दिमाग से जाने मत देना। वर्क का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है sir, F S cos theta, ठीक है। और हमारे पास जो हम लॉजिक फॉलो करते हैं ना, वो ये ये लॉजिक फॉलो करते हैं कि अपने पास एक बॉडी थी, इस पे हमने फोर्स अप्लाई कर दिया इस पर्टिकुलर डायरेक्शन में, उसके बाद बॉडी घिसट घिसट करके जो है इवेंचुअली फिर यहाँ पाई गई, ठीक है। तो यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट का जो अमाउंट है सर वो तो एस के बराबर हो चुका है। तो भाई फोर्स और डिस्प्लेसमेंट सेम डायरेक्शन में थे, तो आप obviously F S cos cos zero लेंगे, ठीक है। तो कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है सर, कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है। तो वर्क अपने पास क्या हो जाएगा सर, एफ इंटू एस हो जाएगा। अब जरा ध्यान देना, यहाँ पर जो फोर्स है ना, इस फोर्स को आप न्यूटन्स में नहीं लेते हैं, इस फोर्स को आप लेते हैं केजीएफ में, ठीक है। ये लिखा है ना वन केजीएफ, यहाँ पे लिखा हुआ है ना कि फोर्स कितने का है बेटा, फोर्स है सर वन केजीएफ का, ठीक है। तो जब फोर्स अप्लाई कर देंगे वन किलोग्राम फोर्स का, और उसके वजह से बॉडी में डिस्प्लेसमेंट जो है वो अगर एक मीटर के बराबर का हो जाएगा, तब उस फोर्स को वन किलो, तब उस वर्क को वन किलोग्राम मीटर कहते हैं, ठीक है। फिर से बोल देता हूँ, फोर्स न्यूटन में नहीं है इस बार, इस बार जो फोर्स है ना वो वन किलोग्राम फोर्स है। अब आपको पता होना चाहिए, मैंने सिखाया था वन किलोग्राम फोर्स जो होता है वो 9.8 न्यूटन के बराबर होता है। क्या बोला मैंने, इसके लिए चेक करना force and laws of motion chapter के अंदर यूनिट्स ऑफ फोर्स का पूरा फंडा, वहां मैं पूरा क्लासीफाई करके एक्सप्लेन कर चुका था कि फोर्स का, अगर आप फोर्स में भी सेम चीज थी कि ग्रेविटेशनल में एसआई यूनिट, तो फोर्स का ग्रेविटेशनल यूनिट का जो एसआई यूनिट था that was KGF kilogram force, और वन किलोग्राम फोर्स जो होता है वो होता है 9.8 न्यूटन के बराबर, ठीक है। तो फोर्स अप्लाई कर देंगे 1 केजीएफ का, डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा 1 मीटर का, तब जाकर के force work is 1 kilogram metre, ठीक है। किलोग्राम फोर्स के लिए सिर्फ केजी कर दिया, मीटर के लिए मीटर, तो 1 किलोग्राम मीटर। और यहाँ पे जरा गौर करना, ये जो अपने पास है ना KGF, this is basically what 9.8, this is 9.8 newton. 1 kilogram force जो होता है वो 9.8 न्यूटन होता है। तो आगे क्या आ जाएगा, ये अपने पास आ जाएगा 9.8 न्यूटन मीटर, आगे लिखा है ना मीटर, तो इसकी वजह से अब जरा गौर करो बेटा, भाई न्यूटन मीटर क्या होता है, मतलब force into displacement that is work. Work मतलब यहाँ पे ये जूल वाला वर्क, ठीक है, आया समझ। तो इसका मतलब यहाँ पे मैं कह सकता हूं कि वन किलोग्राम मीटर क्या बोल सकता हूं कि 1 किलोग्राम मीटर जो work होता है this is nothing but just 9.8 joules, it is as simple as that. कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जल्दी से इस पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट लो बेटा। 3 2 1 ready go, super clear and super done. Yes sir, clear हो गया। This is about kilogram metre और इसका जो सीजीएस में होता है वो होता है ग्राम सेंटीमीटर। तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो work निकालोगे ना आप, तो work का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, एफ एस कॉस थीटा। अगर सेम डायरेक्शन में था एफ एस कॉस जीरो और कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है 1, तो work का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। यहाँ तक हमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर, पूरा फंडा क्लियर है। अब जरा ध्यान देना, फोर्स जो है ना वो अपन लगाते हैं कितने का, यहाँ पे फोर्स 1 किलोग्राम फोर्स नहीं है, यहाँ पे 1 ग्राम फोर्स है। यहाँ पे जो फोर्स है वो 1 ग्राम फोर्स लगाना पड़ेगा, ठीक है। फोर्स 1 ग्राम फोर्स, ठीक है, जो कि बॉडी को मूव करवा दे through a distance of 1 centimetre, चलेगा पक्का। तो यहाँ पे जो फोर्स है this is 1 gram force जो कि बॉडी को डिस्प्लेस करवा दें 1 सेंटीमीटर के हिसाब से। तो भाई 1 ग्राम फोर्स जो बेसिकली होता है ना बेटा, 1 ग्राम फोर्स होता है 980 डाइन के बराबर। 1 ग्राम फोर्स जो होता है वो होता है 980 डाइन के बराबर, और यहाँ पे कितना है तुम्हारे पास, 1 सेंटीमीटर था, ठीक है। तो आप समझ पा रहे हैं, तो यहाँ से आपके पास 980 डाइन सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है, 980 डाइन सेंटीमीटर हो जाएगा। ये क्या, ये वन, अच्छा ये 1 ग्राम फोर्स ने जब 1 सेंटीमीटर का डिस्प्लेसमेंट करवा दिया तब जो work होता है इसको अपन कहते हैं 1 ग्राम मीटर, इसे कहते हैं 1 ग्राम मीटर, वही लिखा होगा ना ग्राम सेंटीमीटर, ये इसको अपन कहते हैं 1 ग्राम सेंटीमीटर। तो 1 gram centimetre is equal to 980 dyne centimetre. भाई डाइन सेंटीमीटर मतलब वो क्या हो गया, अर्ग्स हो गया। इसका मतलब आप इसको ऐसे बोल सकते हो कि 1 ग्राम सेंटीमीटर, 1 ग्राम सेंटीमीटर का जो work है this is basically equal to 980 ergs के बराबर, नौ नौ सौ अस्सी अर्ग्स के बराबर हो जाएगा। यही डेरिवेशन आप लोग के सामने मैंने खुद करके दिखा दिया, तो मेरे ख्याल से आपको इत्मीनान से सबको समझ में आ गया होगा। आपको बस जिस बारे में याद याद रखना है ना, जिस बात को आपको याद रखना है वो उसको याद रखो बेटा। पहली बात तो 1 ग्राम फोर्स इक्वल टू 980 डायन होता है, इसको तुम 2 मिनट छोड़ भी देना, तुम इसको याद रखो। 1 किलोग्राम फोर्स ये होता है 9.8 न्यूटन, इसको याद रखो। और दूसरा क्या याद रखो तुम, दूसरा तुम ये याद रखो बेटा कि वो तो हो चुका, एक तुम ये याद रखो कि 1 gram force is equal to क्या होता है 980 डाइन, ठीक है। और ये अपन कैसे याद रखते हैं पता है, 1 G F is equal to 980 dyne. लोग इसको डायन कहते हैं तो फिर लोग रिलेट कर लेते हैं कि अच्छा सर सही बात तो है, एक G F is equal to क्या हो जाती है 980 डायन के बराबर होती है। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं डायन नहीं कह रहा हूं, मैं बोल रहा हूं कि ये डाइन है, लेकिन तुम लोग खुद ही इसको पढ़ रहे होगे अभी कि हाँ सर एक G F is equal to नौ सौ अस्सी डायन। अगर तुम्हें ये वाली बात समझ में आ गई है तो कमेंट सेक्शन में टाइम्स टाइम को मार्क करके लिख देना कि सर सही बात है, एक G F is equal to नौ सौ अस्सी dyne, it's as simple as that. ठीक है, चला पक्का, ये मैंने नहीं कहा बेटा, ये आपने खुद समझा है, ठीक है, ये मैंने कुछ नहीं कहा इसके बारे में। ओके सर, ठीक है, मैं क्यों बोलूंगा ऐसा कुछ भाई, मैंने कुछ नहीं कहा। चले, तो मेरे ख्याल से ये सब जो पूरा था ना आपको पूरा क्लियर हो गया होगा। और यहाँ पे ऐसा ही, अच्छा अच्छा अच्छा, यहाँ लिख तो दूं एटलीस्ट मैं एक बार यहाँ लिख तो दूं। देखो बेटा यहाँ पे था एसआई में क्या था इसका मतलब ग्रेविटेशनल का एसआई क्या आ गया अपने पास वन किलोग्राम मीटर, तो लिख दिया जाए किलोग्राम मीटर। और सीजीएस जो आ गया इसका वो कितना आ चुका है सर, इसका सीजीएस आ चुका है ग्राम सेंटीमीटर, तो उसको लिख दिया जाए कि सर ग्राम, उसके बाद सेंटीमीटर। मैं चाहूंगा कि इस पूरी कहानी का आप स्क्रीनशॉट लेंगे। सबसे पहले मैं ये चाहूंगा कि इस पूरी कहानी का आप स्क्रीनशॉट लेंगे, खासतौर से ये जो शानदार सा क्लासिफिकेशन मैंने बना के रखा है। भाई तुम्हें ये कैसा लग रहा है बताओ कमेंट सेक्शन में, तुम्हें ये कैसा लग रहा है, टाइम्स टाइम को मार्क करके बता दो कमेंट सेक्शन में। और अगर अच्छा लग रहा है तो भाई नोट भी कर लेना, इनफैक्ट अगर अच्छा नहीं भी लगता तो भी तुम्हें नोट करना ही पड़ता, ठीक है। चले okay done. So this was about units. और एक छोटा सा रिलेशन है इन दोनों के बीच में, वन किलोग्राम मीटर और वन ग्राम सेंटीमीटर के बीच में आने वाला एक बहुत ही छोटा सा नाजुक सा रिलेशन याद रखना बेटा। एक किलोग्राम का मतलब क्या होता है, एक हजार ग्राम, और एक मीटर का मतलब क्या होता है, एक हजार सेंटीमीटर, जिसके हिसाब से one kilogram metre is equal to ten to the power five gram centimetre, ठीक है। Dimensions and units of work में ये था आपके पास एंडिंग स्लाइड, एंडिंग कंटेंट। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको हर बात शानदार तरह से समझ में आ गई होगी। अब तो क्या है, कहानी आगे बढ़ना शुरू हो गई है। आपके पास सारे जो बेसिक बेसिक फंडे हैं ना वो बस क्लियर करते हुए चलना, नोट्स प्रिपेयर करते हुए चलना, कहीं से कहीं तक बैकलॉग, बैकलॉग जो है ना वो रिकॉर्डिंग में क्रिएट मत होने देना, प्लीज मेक श्योर, ठीक है। चलिए, तो अगर आपको लग रहा है कि इस वीडियो ने आपकी हेल्प करी है, ये वीडियो आपके लिए फायदेमंद साबित हुआ, तो इस वीडियो को जरा लाइक कर दें। सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस वीडियो को शेयर कर दो अपने सारे मित्र मंडल में, सबको बता दो कि Magnet Brains के चैनल पे प्लेलिस्ट में क्या-क्या शानदार चीजें ऐड हो चुकी हैं और क्या जबरदस्त चीजें आप तक और भी जल्द से जल्द पहुंचने वाली हैं। अगर आपका कोई भी फीडबैक है या सजेशन है, तारीफ है या बुराइयां हैं या जो कुछ भी है, तो वो आप कमेंट सेक्शन को यूज करके अपनी सारी बातें मुझ तक पहुंचा सकते हैं। कोई परेशान वाली होने वाली कोई बात नहीं है। और अगर आप हिंदी मीडियम के चैनल के, अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप जानते हैं क्या करना है आपको, Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल है, जा करके सब्सक्राइब कर लेना और वहां से सारा कंटेंट जो है वो ग्रास्प कर लेना, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ कहानी खत्म करते हैं और मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि Magnet Brains जो प्रोवाइड करता है वो English medium as well as Hindi medium वाली classes with entire full complete syllabus coverage, CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board और वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। इसके अलावा अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप Magnet Brains के ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। Thank you so much.